हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel ASHU GK TRICK में। आज हम सिन्धु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। ये जो प्रश्न है ये विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहे। और इससे पहले इसके तीन पार्ट भी आ गए, तो आपने वो पार्ट नहीं देखे तो उन्हें भी जरूर देखिएगा। तो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पूर्व से पश्चिम सिंधु सभ्यता का विस्तार है, तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसका पूर्व से पश्चिम विस्तार कहाँ से कहाँ तक माना जाता है? तो इसके ऑप्शन है मांडा से दैमाबाद तक, दैमाबाद से मांडा तक, सुदगा गेंडोर से आलमगीरपुर तक या आलमगीरपुर से सुदगा गेंडोर तक। तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसका विस्तार पूर्व से पश्चिम माना जाता है सुदगा गेंडोर से आलमगीरपुर तक। अब प्रश्न है कि सुदगा गेंडोर कहाँ पर है? तो सुदगा गेंडोर कहाँ पर है? पाकिस्तान के बलूचिस्तान में। और किस नदी के किनारे? दाश्क नदी के किनारे। अब जो आलमगीरपुर है यह कहाँ पर है? यह उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में है और मेरठ जिले में हिंडन नदी के किनारे है। अब ये तो हो गया पूर्व से पश्चिम। अब जो उत्तर से दक्षिण है यह कहाँ से कहाँ तक है? तो उत्तर से दक्षिण है मांडा से दैमाबाद तक। जो मांडा है यह जम्मू कश्मीर में है और किस तहसील में? अखनूर तहसील में। और जो दैमाबाद है यह महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सीमा का सर्वप्रथम निर्धारण किसने किया? तो जो सिंधु घाटी सीमा है इसका सर्वप्रथम निर्धारण किसके द्वारा किया गया था? चार्ल्स मेसन ने, बर्टन ने, दयाराम साहनी ने या एस आर राव ने? तो सिंधु घाटी सीमा का सर्वप्रथम निर्धारण किया गया था एस आर राव के द्वारा। और जो एस आर राव है इनका पूरा नाम क्या है? सीनियर रंगनाथ राव। इन्होंने किसकी खोज की थी? तो भाई इन्होंने लोथल की खोज की थी, जो कहाँ पर है? गुजरात राज्य में धोलवी तालुका में। ठीक है, अब आप ये बताइए कि जो लोथल है यहाँ से कौन-कौन से अवशेष मिले हैं, इसका उत्तर आप कमेंट में दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिन्धु घाटी सभ्यता का आकार है। तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसका आकार कैसा माना जाता है? इसके ऑप्शन है आयताकार, त्रिभुजाकार, चतुर्भुजाकार या इनमें से कोई नहीं। तो भाई सिन्धु घाटी सभ्यता का आकार माना जाता है त्रिभुजाकार। अब ये त्रिभुजाकार क्यों माना जाता है? क्योंकि जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है? भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान में। इस कारण इसका जो आकार है वह किस तरह का है? त्रिभुज के आकार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिन्धु घाटी सभ्यता का विस्तार कितना है? तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसका विस्तार कितना माना जाता है? इसके ऑप्शन है बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर, दस लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर, ग्यारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर या तेरह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर। तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसका विस्तार है बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर। लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर के बराबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिन्धु घाटी सभ्यता का मूल केंद्र था। अब यहाँ पे मूल केंद्र की बात पूछ रहे हैं, ना कि केंद्र की। तो मूल केंद्र कौन सा माना जाता है? इसके ऑप्शन है पंजाब व सिंध प्रांत, पाकिस्तान, हरियाणा या राजस्थान। तो जो ये तीन स्थल है यह भी सिन्धु घाटी सभ्यता के स्थल है, लेकिन प्रश्न है मूल केंद्र, तो जो मूल केंद्र है वह है पंजाब व सिंध प्रांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के बाद सिन्धु घाटी सभ्यता के सर्वाधिक स्थल कहाँ से मिले हैं? गुजरात राज्य में, पाकिस्तान में, हरियाणा राज्य में या पंजाब में? तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता है उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में सर्वाधिक स्थल कहाँ से मिले हैं? गुजरात राज्य से। अब जो गुजरात राज्य है यहाँ से दो हज़ार तीन चार में एक स्थल मिला है, कौन सा? जूनीकरण। और इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? शुभ्रा प्रामाणिक के द्वारा की गई थी। और यहाँ से कैसे अवशेष मिले हैं? जैसे कि धोलावीरा से मिले थे, कैसे? खेलों के स्टेडियम, उसी प्रकार के अवशेष जूनीकरण से भी मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिन्धु घाटी सभ्यता को सबसे पहले किसने देखा? तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसको सबसे पहले किसने देखा था? चार्ल्स मेसन ने, दयाराम साहनी ने, फेयर सर्विस ने या ओरल स्टाइन ने? तो किसने देखा था इसको सबसे पहले? चार्ल्स मेसन ने। और कब देखा था? 1826 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? इसके ऑप्शन है दयाराम साहनी को, एक कनिंघम को, ओरल स्टाइन को या जॉन मार्शल को। तो जो भारतीय पुरातत्व का जनक है किसे कहा जाता है? ए कनिंघम को। और इनका पूरा नाम क्या है? अलेक्जेंडर कनिंघम। और इन्हें भारतीय पुरातत्व का जनक क्यों कहा जाता है? जब 1856 में जॉन बर्टन और विलियम बर्टन नामक दो इंजीनियर भाई थे जिन्होंने लाहौर से मुल्तान तक रेल बिछाने का कार्य कर रहे थे, ठीक है। तो जो ये रेल बिछाने का कार्य कर रहे थे इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? ए कनिंघम। इस कारण इन्होंने क्या कहा कि जो सिन्धु घाटी सभ्यता है वहाँ पर जो टीले थे उनके नीचे कोई ना कोई शहर जरूर है जो बहुत ही प्राचीन या पुराना है। उसके पश्चात में इन्होंने 1861 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की। इस कारण इसे जो ए कनिंघम है इन्हें भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है। अब प्रश्न है कि राजस्थान पुरातत्व विभाग का जनक किसे कहा जाता है? तो राजस्थान पुरातत्व विभाग का जनक कहा जाता है सी एस आप इसे नोट कर लीजिए, सी एस कोरलाइल को। तो भारतीय पुरातत्व का जनक तो कहा जाता है ए कनिंघम को, और राजस्थान पुरातत्व विभाग का जनक कहा जाता है सी एस कोरलाइल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिन्धु घाटी सभ्यता को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसे अन्य किस नाम से जाना जाता है, बताइए इसका सही आंसर। इसके ऑप्शन है हड़प्पा सभ्यता, ताम्रयुगीन सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता या उपयुक्त सभी। तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसे उपयुक्त सभी नामों से जाना जाता है। अब इसे हड़प्पा सभ्यता नाम क्यों कहा? क्योंकि जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसका जो प्रथम स्थल है वह कौन सा है खुदाई का? हड़प्पा। जो प्रथम स्थल था वह हड़प्पा था, इस कारण इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहा गया। और ताम्रयुगीन कांस्ययुगीन सभ्यता क्यों कहा गया? क्योंकि यहाँ से अधिकांश जो अवशेष मिले हैं या औजार मिले हैं वह किसके बने हुए हैं? तांबे और कांसे के। और इसे प्रथम नगरीय सभ्यता भी कहा जाता है। और प्रथम नगरीय सभ्यता क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो सिन्धु घाटी सभ्यता है यही से हमें प्रथम नगर के अवशेष मिले थे, इस कारण इसे प्रथम नगरीय सभ्यता भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास में 20वीं शताब्दी का तीसरा दशक महत्वपूर्ण क्यों माना जाता है? क्योंकि इस समय सिन्धु घाटी सभ्यता की खोज हुई, इस समय मिस्र सभ्यता की खोज हुई, ए व बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे भारतीय इतिहास की बात पूछी है, तो भारतीय इतिहास में 20वीं शताब्दी का तीसरा दशक क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इस समय सिन्धु घाटी सभ्यता की खोज हुई थी। कब हुई थी? 1920-21 में। किसके द्वारा की गई? दयाराम साहनी के द्वारा। और जो इसका नेतृत्व है कौन कर रहा था? मार्शल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का नामकरण किसके द्वारा किया गया? तो जो हड़प्पा सभ्यता है इसका नामकरण किसके द्वारा किया गया था? इसके ऑप्शन है जॉन मार्शल, दयाराम साहनी, बर्टन या सभी। तो हड़प्पा सभ्यता का नामकरण किया गया था जॉन मार्शल के द्वारा। और इसकी विधिवत घोषणा कब हुई थी? 1924 में लंदन साप्ताहिक समाचार पत्र में इसकी विधिवत घोषणा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मणिमूर्ति में मानव धड़ और पशु का सिर दिखाया गया है, यह किस स्थल से प्राप्त हुआ है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। इसके ऑप्शन है लोथल, हड़प्पा, कालीबंगा या बनावली। तो जो मानव धड़ और पशु का सिर है यह कहाँ से प्राप्त होता है हमें? लोथल से। लोथल कहाँ पर है? गुजरात में। और जो ये मानव धड़ और पशु का सिर है यह वर्तमान में नरसिंह जी के अवतार की तरह माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आटा पीसने की हथ चक्की किस स्थल से प्राप्त हुई है? तो जो हाथ से हम जिस चक्की के द्वारा हाथ से आटा पीसते हैं यह किस स्थल से प्राप्त हुई है? इसके ऑप्शन है लोथल, आलमगीरपुर, कालीबंगा या बनावली। तो आटा पीसने की हथ चक्की प्राप्त हुई है लोथल से। और जो आलमगीरपुर है यहाँ से क्या प्राप्त हुआ है? रोटी बेलने की चौकी। ठीक है, तो रोटी बेलने की चौकी तो प्राप्त हुई है आलमगीर आलमगीरपुर से, और आटा पी, पीसने की हथ चक्की प्राप्त हुई है लोथल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ क्या है? काले रंग की चूड़ियाँ, काली जमीन का होना, काले घड़ों का होना या इनमें से कोई नहीं। तो जो कालीबंगा है इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? काले रंग की चूड़ियाँ। और कालीबंगा कहाँ पर है? राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकमात्र ऐसा स्थल जहाँ से सिंधु सभ्यता व पूर्व सिंधु सभ्यता के अवशेष मिले हैं वह कौन सा स्थल है? तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। कौन सा स्थल है जहाँ से सिंधु सभ्यता और पूर्व सिंधु सभ्यता के अवशेष मिले हैं? इसके ऑप्शन है कालीबंगा, मोहनजोदड़ो, बनावली या लोथल। तो कौन सा स्थल है वह? कालीबंगा। जो कालीबंगा है इसका जो ऊपरी स्थल है यहाँ से तो हमें सिंधु सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं, और जो इसका निचला स्तर है यहाँ से पूर्व सिंधु सभ्यता के अवशेष मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीनहीन बस्ती के नाम से किस सभ्यता स्थल को जाना जाता है? तो दीनहीन का मतलब क्या हुआ? गरीब। तो किस नाम किसको जाना जाता है? इसके ऑप्शन है कालीबंगा, लोथल, हड़प्पा या धोलावीरा। तो दीनहीन बस्ती के नाम से जाना जाता है कालीबंगा को। अब प्रश्न है कि इसे दीनहीन बस्ती का नाम क्यों दिया गया? क्योंकि जो यहाँ से मकान मिले हैं वह किसी किस प्रकार की ईंटों से बने हुए हैं? कच्ची ईंटों से। इस कारण से इसे दीनहीन बस्ती कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समृद्ध के शहर के नाम से किस स्थल को जाना जाता है? तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। क्यों समृद्ध के शहर या परिपूर्ण नगर? जो समृद्ध है इसका दूसरा अर्थ परिपूर्ण भी होता है। तो किसको कहा जाता है? बनावली को, मोहनजोदड़ो को, कोटदीजी को या कालीबंगा को। तो समृद्धों के शहर को बनावली को कहा जाता है। अब इसे क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ से अनेक प्रकार के मनके मिले हैं जिन पर सोने की परत चढ़ी हुई है, जिसके कारण जो बनावली है इसे समृद्ध शहर कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलों का मैदान किस स्थल को कहा जाता है? इसके ऑप्शन है धोलावीरा को, बनावली को, कोटदीजी को या कालीबंगा को। तो खेलों के मैदान के नाम से किसे जाना जाता है? धोलावीरा को।
क्योंकि यहाँ से खेलने के स्टेडियम प्राप्त हुए हैं। यह पहला स्थल है जहाँ से खेलने के स्टेडियम प्राप्त हुए हैं। और जो दूसरा स्थल है कौन सा है? जूनीकरण, जो कहाँ पर है? गुजरात राज्य में। और जो धोलावीरा है यहाँ से हमें सोलह जलाशय भी प्राप्त हुए हैं, जिसके कारण इसे जलाशयों की नगरी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिन्धु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी किसे कहा जाता है? तो जो सिन्धु घाटी सभ्यता है इसकी तीसरी राजधानी किसे कहा जाता है? इसके ऑप्शन है बनावली को, हड़प्पा को, कोटदीजी को या कालीबंगा को। तो सिन्धु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी कहा जाता है कालीबंगा को। अब कालीबंगा को सिन्धु घाटी सभ्यता की तीसरी राजधानी किसने कहा है? तो कहा है डॉक्टर दशरथ शर्मा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंदूरी चूल्हे के साक्ष्य किस स्थल से मिले हैं? बनावली से, हड़प्पा से, कालीबंगा से या मोहनजोदड़ो से? तो तंदूरी चूल्हे के साक्ष्य मिले हैं कालीबंगा से। और जो तंदूरी चूल्हे हैं इन्हीं को हम वर्तमान में प्रयोग में ला रहे हैं। जो वर्तमान में जो चूल्हे हैं वह इन्हीं का रूप माना जाता है। नेक्स्ट है, कालीबंगा से कुल कितनी कब्र मिली है? छत्तीस, सैंतीस, बत्तीस या चालीस। तो कालीबंगा है वहाँ से कितनी कब्रें मिली है? सैंतीस। और जो ये सैंतीस कब्रें हैं इसमें एक कब्र ऐसी है कि उसमें बालक की खोपड़ी में छह छेद मिले हैं जो प्रथम शल्य चिकित्सा की जानकारी देते हैं। अब कालीबंगा से सैंतीस कब्रें मिल गई, लेकिन अब आप ये बताइए कि आर सैंतीस किस कब्रिस्तान को या कहाँ के कब्रिस्तान को नाम दिया गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वप्रथम भूकंप के साक्ष्य किस स्थल से मिले हैं? इसके ऑप्शन है लोथल से, कालीबंगा से या हड़प्पा से या बनावली से। तो जो विश्व की बात आ रही है, प्रथम बार भूकंप के साक्ष्य मिले हैं कालीबंगा से। अब इसका पता हमें कैसे चला कि जो यहाँ की दीवारें थी उनमें दरारें पाई गई है, जिसके आधार पर यह अनुमान लगाया गया कि यहाँ पर भूकंप आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरस पुत्र किस स्थल को कहा जाता है? इसके ऑप्शन है रंगपुर को, कालीबंगा को, धोलावीरा को या लोथल को। तो औरस पुत्र की संज्ञा दी है रंगपुर को। क्यों दी गई है? क्योंकि यहाँ से उत्तरी सिन्धु घाटी सभ्यता के अवशेष मिले हैं, जिसके कारण रंगपुर को औरस पुत्र कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा का उत्खनन कार्य किसके द्वारा करवाया गया? बीवी लाल के, बी के थापर के द्वारा, एक व दो दोनों या अमलानंद घोष के द्वारा। तो जो कालीबंगा है इसका उत्खनन कार्य करवाया गया था बीवी लाल और बी के थापर दोनों के द्वारा। और जो बीवी लाल है इनका पूरा नाम क्या है? ब्रजवासी लाल। और बी के थापर का बालकृष्ण लाल।
और जो कालीबंगा है इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? अमलानंद घोष के द्वारा। कब की गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन बावन के मध्य। अब इसका लास्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा का उत्खनन कार्य कब करवाया गया? 1961 से उन्नीस सौ उनहत्तर के मध्य, 1960 से 1965 के मध्य, 1950 से 1956 के मध्य, या इनमें से कोई नहीं। तो जो कालीबंगा है इसका उत्खनन करवाया गया था 1961 से उन्नीस सौ उनहत्तर के मध्य। किसके द्वारा? बीवी लाल और बी के थापर के द्वारा। अभी पूर्व का प्रश्न है जो मैंने आपसे पूछा था, कार्बन डेटिंग पद्धति की खोज किसके द्वारा की गई? तो इसकी खोज की थी विलियार्ड लिब्बी के द्वारा और इसका आंसर कई बच्चों ने भी दिया था। अब ये आपके लिए प्रश्न है, इसका उत्तर आपको कमेंट में देना है। तो प्रश्न है, कालीबंगा की सड़कों की लंबाई कितनी मानी जाती है? तो आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब और लाइक भी कीजिए। इसका अगला पार्ट आपको कल देखने को मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों।